Welcome back to Sarda's kitchen. आज मैं ऐसी dal Dhokli बनाऊंगी कि आप ओरिजिनल dal Dhokli भी भूल जाएंगे, वो भी बची हुई रोटी की। आप इसमें फुल्का, चपाती, गेहूं से बनी कोई भी रोटी ले सकते हैं। इसके लिए रोटी तीन चार दिन बासी भी चल सकती है। अब हम इंग्रेडिएंट लेंगे। रोटी चार पाँच, Toor Dal दो टेबलस्पून, Moong Dal तीन टेबलस्पून, हल्दी वन टीस्पून, लाल मिर्च वन टीस्पून, कटा हुआ टमाटर एक, अजवाइन एक टेबलस्पून, Curry Leaves तीन चार, कटी हुई हरी मिर्च दो, जीरा हाफ टी स्पून, राई हाफ टी स्पून, नमक स्वादानुसार, घी या Oil डेढ़ टेबलस्पून, हींग हाफ टी स्पून। सबसे पहले हमें दाल को पकाना है, इसलिए मैंने Toor Dal और Moong Dal दोनों को कुकर में ले लिया है। उसे अच्छा पानी से दो बार वॉश कर लूँगी। फिर हम इसमें एक कप पानी, हाफ टी स्पून हल्दी, हाफ टमाटर, पाव टीस्पून हींग ऐड कर देंगे और कुकर का ढक्कन लगा के तीन सीटी ले लेंगे। दाल अच्छी पक जाएगी। गैस बंद करके हम एक कढ़ाई ले और उसमें डेढ़ टेबलस्पून Oil गरम करने के लिए गैस पे रखें। फिर हम इसमें जीरा, राई, अजवाइन ऐड कर देंगे, हींग ऐड कर देंगे और तड़का अच्छा आने के बाद फिर हम इसमें हरी मिर्च और Curry Leaves ऐड कर देंगे। टमाटर डाल देंगे और चम्मच से चला लेंगे। हाफ टी स्पून हल्दी ऐड कर देंगे, एक टीस्पून लाल मिर्च ऐड कर देंगे, एक टीस्पून नमक ऐड कर देंगे। अब टमाटर को अच्छा नरम होने तक पकाएंगे। अब देखो ये तेल छूटने लगा है। अब हम इसमें दो कप वाटर ऐड कर देंगे तो ढोकली का कलर बहुत अच्छा आएगा। और ये पानी को अच्छा उबल आने दे, उसके बाद ही हम इसमें जो रोटी है उसके टुकड़े ऐड कर देंगे। अब रोटी को अच्छा नरम होने तक पकाएंगे। रोटी नरम होने के बाद हम इसमें कुकर की दाल ऐड कर देंगे और पाँच मिनट पका लेंगे। आपकी dal Dhokli तैयार हो जाएगी। ये dal Dhokli बच्चों से लेके बुज़ुर्गों तक सबको बहुत पसंद आएगी। आप इसमें हरा धनिया, नींबू और घी डाल के सर्व कीजिए। लाइक, शेयर, Subscribe कीजिए। धन्यवाद।